तो यहाँ पर आप लोग इस पर सॉल्व कर लीजिए। देखिए न्यूट्रॉन की संख्या यहाँ पर जो है न्यूट्रॉन की संख्या के बराबर क्या हो जाएगा, हो जाएगा आप लोगों का द्रव्यमान की संख्या पहले ले लीजिए, यानी कि थर्टी नाइन, थर्टी नाइन हो जाएगा द्रव्यमान की संख्या। उसके बाद इसमें माइनस कर दीजिए आप लोग किसको, तो हाँ परमाणु की संख्या को जो है इसको आप लोग माइनस कर दीजिए। तो इसको अगर हम लोग माइनस करते हैं, कितना दिया है नाइनटीन, तो हम लोग का जो है न्यूट्रॉन की संख्या यहाँ पर निकल करके आ जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा ट्वेंटी। तो ट्वेंटी हम लोग का राइट आंसर होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में है, ऑप्शन नंबर ए हम लोग का राइट आंसर ट्वेंटी। जय हिंद साथियों। साथियों अभी के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं रेलवे के लिए टॉप ट्वेंटी सिलेक्टेड क्वेश्चंस। देखिए साथियों आप लोग को बतला दे, जो भी कैंडिडेट्स रेलवे में किसी भी एग्जाम के लिए अगर आप लोग फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आप लोगों को अच्छे से मालूम होगा कि रेलवे के सभी एग्जाम्स में आप लोगों के साइंस से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं सामान्य अध्ययन से, ठीक है। तो सामान्य अध्ययन से हम आप लोगों को डेली ट्वेंटी ऐसे सिलेक्टेड क्वेश्चन कराते हैं जो कि 2024 के लिए बेस्ट क्वेश्चन रहता है। बेस्ट क्वेश्चन कैसे रहता है तो ये बतला दे साथियों, ये जितने भी हम आप लोग को क्वेश्चन कराते हैं ये सभी आप लोग के टीसीएस पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो भी क्वेश्चन इसमें सारे आप लोग को ऐड किए गए हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम आप लोग को दिखला दें साथियों, जैसे हम लोग थोड़ा सा ऐसे डाउन होते हैं तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू हम लोग का जो है यह आरआरबी ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक इसी प्रकार से आप लोग को दोनों पर आधारित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, टीसीएस एंड फिर रेलवे में प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए आज के क्लास में हम लोग देखेंगे सेट नंबर थर्टी थ्री को, ठीक है, किसको, तो सेट नंबर थर्टी थ्री को आज के क्लास में हम लोग देखेंगे। चलिए तो आज के क्लास को हम लोग को स्टार्ट करते हैं। जो हम लोग का पहला नंबर क्वेश्चन है यह कह रहा है कि जल का वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। बताइए साथियों, जल के वाष्प में परिवर्तन को क्या कहा जाता है बताइए, प्राकृतिक, भौतिक, रासायनिक या फिर जैविक। राइट आंसर क्या होगा? आप लोग फटाफट जो है अपना आंसर जो है साथियों कॉपी में ले लीजिए कलम और वहां पर नोट करते रहिए और हमारा भी आंसर को नोट करके लास्ट में बतलाइएगा कि आप लोग का कितना सही होता है। तो बता दें आप लोग को जल का वाष्प में परिवर्तन को क्या कहा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का हमारे छोटे भाइयों option number B is the right answer, भौतिक कहा जाता है। ध्यान रखिएगा भौतिक हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने सेकंड नंबर क्वेश्चन को। सेकंड नंबर क्वेश्चन हम लोग का क्या कहता है, देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन हम लोग का कह रहा है हमारे छोटे भाइयों कि किन तत्वों के बृहत्तम कोश में सात संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं। बताइए किन तत्वों के बृहत्तम कोश में सात सेवन संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं। आप लोग के चारों ऑप्शन है अंतर संक्रमणीय तत्व या फिर हेलोजन या फिर संक्रमणीय तत्व या फिर निष्क्रिय गैस है। राइट आंसर क्या होगा? आप लोग को जो है अपना अपना आंसर नोट करते रहिए, हम राइट आंसर अभी आप लोग को बतला दे रहे हैं। किन तत्वों के बृहत्तम कोश में सात संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो सही आंसर हो जाएगा आप लोग का हमारे छोटे भाइयों halogen. Option number B is the right answer, halogen. चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री को। क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग का क्या कहता है, देखिए साथियों हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं। तो आप लोग का ये क्वेश्चन टीसीएस पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन है हमारे मित्र, बताइए आप लोग का राइट आंसर क्या हो जाएगा। टीसीएस ये आप लोग का इस बार भी रेलवे के एग्जाम कंडक्ट कराने वाली है, ठीक है। तो आप लोग के यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा हमारे छोटे भाइयों, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का थ्री होता है, ध्यान रखिएगा थ्री होता है। Option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग फटाफट कवर कर लेते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन को हमारे छोटे भाइयों। क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग का कह रहा है कि ओजोन है, ओजोन है। चलिए ये अब आज आप लोग का होमवर्क के तौर पर हम दे रहे हैं, एच डब्ल्यू है ये आप लोगों का आज का, ठीक है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। सभी भाई को राइट आंसर कमेंट सेक्शन में बतलाना है, जिसे आए वो भी बतलाए, जिसे नहीं आए वो भी बतलाएगा कि राइट आंसर इसका क्या होगा इन चारों ऑप्शंस में से, ठीक है। ओजोन है, बताइए क्या है, ऑक्सीकारक हो जाएगा, अवकारक, दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। राइट आंसर बतलाइएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन। जो भी कैंडिडेट चैनल पर हैं हमारे उनको बतला दें, हम आप लोग को रोजाना एक होमवर्क देते हैं। तो जो पहला हम लोग का क्वेश्चन था वो भी सेट नंबर थर्टी टू का, किसका, सेट नंबर थर्टी टू का वो होमवर्क था, पहला नंबर क्वेश्चन जिसे हमने कवर करा दिया। और ये आज आप लोग का होमवर्क है सेट नंबर थर्टी फोर का, सॉरी सेट नंबर थर्टी थ्री का, ये आज का आप लोग का होमवर्क है। चलिए अब हम लोग आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग का क्या कहता है हमारे छोटे भाइयों कि ओजोन का उपयोग है, ओजोन का उपयोग है, बतलाइए। RRB एएलपी टेक्नीशियन में ये पूछ, पूछा हुआ क्वेश्चन है, कब, तो 2019 में। बतलाइए क्या हो जाएगा आप लोग का हमारे छोटे भाई, ओजोन का उपयोग है कार्बनिक यौगिकों को ऑक्सीकृत करने में, या फिर ब्लीचिंग में, या फिर जल के शुद्धिकरण तथा स्टरलाइजेशन में, या फिर सभी में। राइट आंसर बतलाइए हमारे छोटे भाइयों कि आप लोग का क्या होगा। आप लोग अपना अपना राइट आंसर जो है नोट करते रहिए, लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बतलाइएगा। और जो भी कैंडिडेट चैनल पर हैं उनसे हम सूचना दे दें कि दोस्त हम आप लोगों के लिए ठीक इसी प्रकार का कुछ पीडीएफ बनाए हैं, जिस पीडीएफ में आप लोगों को हमारे छोटे भाई फोर हंड्रेड, फोर थाउजेंड, ठीक है, फोर थाउजेंड जो है सिलेक्टेड क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, जो कि रेलवे के लिए सामान्य अध्ययन का बेस्ट क्वेश्चन ये आप लोग के लिए पीडीएफ हम बनाए हुए हैं। साथियों इस पीडीएफ को बनाने में जो है हमारे भी कुछ रुपए खर्च हुए हैं, इसके कारण मैंने इस पीडीएफ का मूल्य जो है वन एंड वाली फोर्टी रुपये रखा है। यानी कि अगर एक तरह से आप लोग देखिएगा तो एक रुपये में हमारे छोटे भाई सौ क्वेश्चन आप लोग को जो है हम यहाँ पर प्राप्त करवा रहे हैं। तो अगर आप लोग इस पीडीएफ को बाई करना चाहते हैं तो हम एक नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहे हैं, या फिर कमेंट सेक्शन में पिन कर देंगे, आप लोग वहां से उस पर जो है कांटेक्ट करके इस पीडीएफ को बाई कर लीजिएगा, आप लोग के लिए बेस्ट रहेगा। सामान्य अध्ययन का चारों हजार क्वेश्चन आप लोग को इसमें डाले गए हैं, ठीक है, ध्यान रखें। तो इस पीडीएफ आप लोग के लिए रामबाण साबित होने वाला है दो हज़ार चौबीस के एग्जाम के लिए साथियों, ठीक है। तो आप लोग इसे बाई कर लीजिएगा, टेलीग्राम पर भी जुड़ करके आप लोग मैसेज कर सकते हैं।
कर रहा था क्वेश्चन ओजोन का उपयोग है, तो आप लोग का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा हमारे छोटे भाइयों, ओजोन का जो उपयोग है वो आप लोग का यहाँ पर जो है कार्बनिक यौगिकों की ऑक्सीकृत करने में तो हो जाएगा, ये आप लोग का पहला सही है, ठीक है। फिर ब्लीचिंग में भी होगा, ये भी सही है। तीसरा क्या कर रहा है, जल के शुद्धिकरण तथा स्टरलाइजेशन में, हाँ ये भी हो जाएगा, तीनों सही है, यानी कि यहाँ पर सभी हो जाएगा। Option number D is the right answer आप लोग का हो जाएगा सभी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे छोटे भाई, देखते हैं अब हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर किसको, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोग का क्या कहता है। चलिए तो देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को फटाफट कवर कर लिया जाए। कह रहा है कि ओजोन में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या होती है, ओजोन में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या होती है, बतलाइए हमारे छोटे भाइयों कितनी होती है, दो होगा, जी टू होगा, माइनस टू होगा या फिर माइनस वन होगा। राइट आंसर आप लोग फटाफट जो है अपना साथियों नोट करते रहिएगा, हम आप लोग ऐसे राइट आंसर जो है बतला दे रहे हैं। ओजोन में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण जो है वह संख्या होती है कितनी, तो शून्य हो जाएंगी, ध्यान रखें। Option number B is the right answer, शून्य, ठीक है। चलिए आगे हम लोग अब बढ़ते हैं, फटाफट देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन को। जो भी कैंडिडेट चैनल पर नए हैं उन लोग से आग्रह करेंगे चैनल को प्लीज से प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और बेल आइकन तो दबाना एकदम मत भूलिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा तत्व कार्बन के समान श्रृंखलन गुण प्रदर्शित करता है, बतलाइए निम्न में से इन चारों में से कौन सा जो तत्व है जो कि कार्बन के समान श्रृंखलन गुण प्रदर्शित करता है, तो आप लोग बतलाइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चारों ऑप्शन आप लोग के सामने है साथियों, हम वैसे आप लोग को राइट आंसर बतला दें तो देखिए आप लोग फटाफट इसीलिए बोलते हैं कि नोट करते रहिए, ठीक है। पहले आप लोग को हम पाँच सेकंड का टाइम देते थे, बट बहुत सारे मैसेज का टाइम, अब बहुत सारे कैंडिडेट्स का मैसेज आ रहा है कि भैया ये पाँच सेकंड का टाइम मत दीजिए, फटाफट आप क्वेश्चन आंसर बस करवा दीजिए। तो आप लोग के लिए फटाफट क्वेश्चन आंसर हम करवा रहे हैं। देखिए निम्न में से कौन सा तत्व जो है कार्बन के समान श्रृंखला गुण प्रदर्शित करता है, सही आंसर हो जाएगा आप लोग का छोटे भाइयों सिलिकॉन, ठीक है, ध्यान रखिएगा सिलिकॉन आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट को। क्वेश्चन नंबर एट हम लोग का क्या कर रहा है हमारे छोटे भाई, कर रहा है कि अणु का, सॉरी चलिए अब फिर से देख लेते हैं, अणु का गणन करने वाले परमाणुओं की संख्या को क्या कहते हैं, अणु का गणन करने वाले परमाणुओं की संख्या को क्या कहा जाता है। आप लोग अपना अपना जो है राइट आंसर फटाफट नोट कर लीजिए। टीसीएस पैटर्न पर आधारित आप लोग का क्वेश्चन है हमारे छोटे भाई, परमाणविक संख्या, आइसोटॉप्स या फिर परमाणविक द्रव्यमान या फिर परमाणविकता। राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का, फटाफट अपना जो है नोट करते रहिएगा। सही आंसर वैसे हम आप लोग को बता दें तो अणु का गणन करने वाले परमाणुओं की संख्या को जो है क्या कहा जाता है, तो देखिए परमाणविकता कहा जाता है। Option number D is the right answer, परमाणविकता हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग कवर कर लेते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन को। क्वेश्चन नंबर नाइन हम लोग का क्या कर रहा है हमारे छोटे भाई लोग का साथियों कि 16 ग्राम ऑक्सीजन में परमाणुओं की संख्या होती है, 16 ग्राम ऑक्सीजन में परमाणुओं की संख्या होती है। बतलाइए फटाफट आप लोग का राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों। ये सब जो भी है आप लोग का, ये सब आप लोग का जो है साथियों यहाँ पर पावर में होना चाहिए, हाँ पावर में होगा, यहाँ पर माइनस टू थ्री होगा, ठीक है, ये सब जो है पावर में होगा।
यहाँ पर जो है थोड़ा सा टाइपिंग रह रहा है तो आप लोग इसे भी समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। चलिए ये होगा आप लोग का राइट ऑप्शन। चलिए बताइए 16 ग्राम ऑक्सीजन में परमाणुओं की संख्या होती है कितनी हो जाएंगी? तो हम आप लोग को बता दें हमारे छोटे भाई, 16 ग्राम ऑक्सीजन में अगर आप लोग इसे देखिएगा परमाणुओं की संख्या तो 6.22 इंटू टेन का पावर 23 होगा। Option number C is the right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब कवर कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 10 को। क्वेश्चन नंबर 10 हम लोग का कह रहा है हमारे छोटे भाई कि यह देखते हुए कि ऑक्सीजन के एक मोल परमाणु का वजन जो है वो 16 ग्राम, ध्यान दीजिएगा एक मोल परमाणु का वजन 16 ग्राम है, तो ओजोन का अणुभार क्या है? तो देखिए आप लोग का सिंपल सा चीज हो यहाँ पर कह रहा है, तो ओजोन का अणुभार कह रहा है ना, ओजोन तो ये हो जाएगा आप लोग का वो ओ थ्री, ठीक है, तो सोलह इंटू थ्री फोर्टी एट होना चाहिए जहाँ तक है। हाँ देखिए फोर्टी एट दिया गया, option number C is the right answer, forty eight gram per mole आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा option number C is the right answer. चलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, ये तो आप लोग को हम बतला ही दिए। चलिए इलेवन नंबर क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं फटाफट, क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु द्रव्यमान सबसे कम है? निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु द्रव्यमान जो है सबसे कम है, बतलाइए। नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, लिथियम, हीलियम। तो आप लोग के सही आंसर हो जाएगा हमारे छोटे भाई, निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु द्रव्यमान सबसे कम है? तो हाइड्रोजन का। Option number B is the right answer, hydrogen का जो परमाणु द्रव्यमान है वो सबसे कम है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हम लोग का क्या कर रहा है छोटे भाई, कह रहा है हम लोग का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि किस तत्व में परमाणु भार, परमाणु भार जो है डैश के कारण होता है, किस तत्व में परमाणु भार जो है डैश के कारण होता है, तो बतलाइए। तो आप लोग को हम बतला दें साथियों, देखिए किसी तत्व में अगर परमाणु भार की अगर हम लोग बात कर ले तो किसके कारण हो जाएगा यहाँ पर, तो आप लोग का सही आंसर होना चाहिए साथियों। देखो एक तो आप लोग का यहाँ पर न्यूट्रॉन हो जाएगा, ठीक है, एक प्रोटॉन भी होगा बट इलेक्ट्रॉन यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर है न्यूट्रॉन प्रोटॉन, हाँ यही होगा। Option number B is the right answer. चलिए बी में ही है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन, ये नहीं होगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा। Option number B is the right answer. किसी तत्व में परमाणु भार जो है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के कारण होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग थर्टी नंबर क्वेश्चन को। थर्टी नंबर क्वेश्चन हम लोग का कह रहे हैं हमारे छोटे भाई कि यदि एक तत्व के एक परमाणु, यदि एक तत्व के एक परमाणु नाभिक में ग्यारह, ग्यारह प्रोटॉन और बारह न्यूट्रॉन होते हैं तो तत्व की द्रव्यमान संख्या है। तो बतला दे तत्व की द्रव्यमान संख्या जब यहाँ पर अगर बात कर ले तो सिंपल सा आप लोग को कुछ भी नहीं करना है, दोनों को मिला दीजिएगा तो आप लोग का राइट आंसर जो है आ जाना चाहिए, यानी कि 23 आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखें 23 इज the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अब कवर कर लेते हैं फोर्टी नंबर क्वेश्चन को साथियों फटाफट। फोर्टी नंबर क्वेश्चन हम लोग का क्या कहता है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक आयनिक यौगिक का गुण नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक आयनिक यौगिक का गुण नहीं है। एएलपी टेक्नीशियन में पूछा हुआ क्वेश्चन है हमारे दोस्तों। राइट आंसर आप लोग जो है फटाफट दीजिए, फटाक से दीजिए, ठीक है। पानी में घुलनशील और पेट्रोल में अघुलनशील, या फिर कम गलनांक और क्वथनांक, या फिर ठोस और मजबूत, या फिर उच्च गलनांक और फिर क्वथनांक। तो आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक आयनिक यौगिक का गुण नहीं है, तो नहीं में हो जाएगा आप लोग का कम गलनांक और फिर क्वथनांक। Option number B is the right answer, ये आप लोग का नहीं है, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में पूछ रहा था नहीं है। चलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अपने क्वेश्चन को। अरे यार हमने उसे क्यों हटा दिया। चलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं हम लोग किसको, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हम लोग का क्या कहता है हमारे छोटे भाइयों, इसको हम लोग देख लेते हैं फटाफट। देखिए हम लोग का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है हमारे छोटे भाई कि निम्न में से कौन कार्बनिक यौगिक के गुण नहीं है। नहीं है पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा, निम्न में से कौन कार्बनिक यौगिक के गुण नहीं है। टीसीएस पैटर्न दो हज़ार इक्कीस पर आधारित, इनमें सॉरी इनके घोल जो है विद्युत के कुचालक होते हैं, या फिर ये प्रायः जल में अघुलनशील होते हैं, या फिर इनके द्रव्यमानांक एवं क्वथनांक जो है अधिक होते हैं, या फिर ये धीरे धीरे अभिक्रिया करते हैं। तो आप लोग को हम बतला दें हमारे छोटे भाई, आप लोग का जो राइट आंसर हो जाएगा निम्न में से कौन कार्बनिक यौगिक के गुण नहीं है ना, तो जो नहीं है वो हो जाएगा आप लोग का इनके द्रव्यमानांक एवं क्वथनांक जो है अधिक होते हैं। ये आप लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि क्वेश्चन में हम लोग का पूछ रहा था नहीं, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में हम लोग का पूछ रहा था नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग फटाफट कवर कर लेते हैं सिक्सटी नंबर क्वेश्चन को। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन हम लोग का क्या कहता है हमारे छोटे भाई, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अकार्बनिक यौगिक है। निम्नलिखित में से कौन अकार्बनिक यौगिक है। तो अकार्बनिक यौगिक की अगर हम लोग बात कर लेते हैं हमारे छोटे भाइयों, तो यहाँ पर आप लोग का सही आंसर हो जाएगा H two O, H two O is the right answer, option number C, H two O होना चाहिए, एच टू ओ सही आंसर। कौन जो है अकार्बनिक यौगिक पूछ रहा था तो एच टू ओ होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग फटाफट कवर करते हैं सेवेंटी नंबर क्वेश्चन को। क्या कहता है हम लोग का सेवेंटी नंबर, कह रहा है कि नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है। नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है। आरआरबी ग्रुप डी का क्वेश्चन है, पाँच सात चौदह ग्यारह। क्या होगा आप लोग का राइट आंसर? देखिए तो बतला दें हमारे छोटे भाइयों आप लोग को कि नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की जो संख्या है वो सेवन है। Option number B is the right answer, seven हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग फटाफट कवर कर लेते हैं एटी नंबर क्वेश्चन को। साथियों आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज कर लीजिएगा, आप लोग से निवेदन है हमारे छोटे भाई।
कर रहा है हम लोग का 80 नंबर क्वेश्चन। प्लीज भाइयों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हम आप लोगों को रोजाना ऐसे प्रैक्टिस सेट लगाते हैं, उसके साथ साथ नई नई जॉब्स के भी से भी आप लोग को अवगत कराते रहते हैं। 80 नंबर जो हम लोग का क्वेश्चन है वो कह रहा है एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है। एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है? द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या, परमाणुओं की संख्या, या फिर परमाणु संख्या, या फिर इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो हम आप लोग को यहाँ पर बतला दें हमारे छोटे भाई, आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या जो है वो किसके बराबर होती है, तो सही आंसर द्रव्यमान संख्या और फिर परमाणुओं की संख्या, option number B is the right answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग कवर कर लेते हैं अपने, हट जाइए यार। चलिए हम लोग आते हैं 90 नंबर क्वेश्चन पर। 90 नंबर क्वेश्चन हम लोग का कह रहा है कि एक परमाणु, एक परमाणु की परमाणु संख्या क्या होती है जिसमें 10 प्रोटॉन और 11 न्यूट्रॉन होते हैं। तो देखिए एक परमाणु की परमाणु संख्या जो है वो क्या होती है जिसमें 10 प्रोटॉन और फिर 11 न्यूट्रॉन होते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप लोग का जो है सिंपल जो है सिंपल जवाब है, यहाँ पर आप लोग को हम बतला दें तो 10 ही होगा, ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, option number B is the right answer. ठीक है, हाँ 10 होगा, option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, 20 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। पोटेशियम की परमाणु संख्या 19 है, पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी है तो 19 है, और इसकी द्रव्यमान संख्या जो है वो 39 है। इसके परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या जो है वो डैश होगी, तो बतलाइए कितनी होगी। देखिए टीसीएस पैटर्न पर आधारित ये आप लोग का क्वेश्चन है हमारा साथियों। तो देखिए यहाँ पर हम लोग अगर बात कर ले तो देखिए क्या पूछ रहा है, न्यूट्रॉनों की संख्या ना, तो देखिए न्यूट्रॉनों की संख्या के बराबर क्या होता है आप लोग का, न्यूट्रॉन की संख्या के बराबर होता है द्रव्यमान की संख्या माइनस परमाणु की संख्या। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग इस पर सॉल्व कर लीजिए। देखिए न्यूट्रॉन की संख्या यहाँ पर जो है न्यूट्रॉन की संख्या के बराबर क्या हो जाएगा, हो जाएगा आप लोगों का द्रव्यमान की संख्या पहले ले लीजिए, यानी कि थर्टी नाइन, थर्टी नाइन हो जाएगा द्रव्यमान की संख्या। उसके बाद इसमें माइनस कर दीजिए आप लोग इसको, तो देखिए हाँ परमाणु की संख्या को जो है इसको आप लोग माइनस कर दीजिए। तो इसको अगर हम लोग माइनस करते हैं कितना दिया है 19, तो हम लोग का जो है न्यूट्रॉन की संख्या यहाँ पर निकल करके आ जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा 20। तो 20 हम लोग का राइट आंसर होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में है, ऑप्शन नंबर ए हम लोग का राइट आंसर 20 हो जाएगा। तो चलिए साथियों, अगर आप लोग को हमारे द्वारा दी गई सेशन अगर अच्छी लगती है, आप लोग के लिए हेल्पफुल साबित होता है, तो आप लोग से निवेदन करेंगे हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को बेल आइकन भी जरूर दबा लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ और फिर एक नए इन्फॉर्मेशन जॉब के साथ। जय हिंद, जय भारत।